आस्मान को चीरता ये अंत्रिक्षियान तयार है भारत का जासूस बनने के लिए जासूसी करने की इसकी बेजोड महारत की वज़े से ही इसे दुनिया भारत की खुफिया आँख कह रही है हमारा अंत्रिक्षियान PSLVC-48 Reset-2BR-1 नाम के स्पेशल सेटलाइट के साथ नौ विदेशी उपग्रहों को लौंज कर चुका है विदेशी उपग्रहों को लौंज करना तो अब भारत के लिए पुरानी बात हो चुकी है सुनना है तो Reset-2BR-1 की खुबियों को सुनिये ये रडार इमेजिंग निगरानी उपग्रह है इसका वजन 628 किलोग्राम और उम्र 5 साल है ये सेटलाइट भारतिय सीमाओं की सुरक्षा के लिहाज से बेहद ही खास है ये भारत की दूसरी खुफिया आँख है इसके आने से भारत की रडार इमेजिंग ताकत अब कई गुना बढ़ गई है ये भारतिय सीमाओं की निगरानी करेगा और उनकी सुरक्षा को अभिद बनाएगा ये किसी भी मौसम में बेहत साफ तस्वीरे ले सकता है बादनों की मौजूदगी में भी ये दुश्मन की गति बिधियों पर पैनी नजर रख सकता है ये ही नहीं इससे आपदा राहतकारे आसान हो जाएंगे Reset 2BR1 का Defense Intelligence Sensor भारत में ही बनाया गया है जिससे रात में भी तस्वीरे ली जा सकती है ये 100 किलोमीटर के दायरे की तस्वीरे भेजेगा इसे खास्तोर से सीमा पार से होने वाली घुसपैट को रोकने के लिए तयार किया गया इससे सीमा पार हो रहे आतंकी जमावडे की जानकारी भी मिल सकेगी और सर्जिकल स्ट्राइक जैसे ऑपरेशन सटीक तरीके से चलाए जा सकेगी